अत्याक्ष्ट महोदे, आपने मुझे बोलने काईजाज़त दिया, मैं आपकी अभारी हूँ. भर्तिया राष्टिया कांग्रिस के तराफ, मैं नारी शक्ती बंदन अदिनियम दो हजाद तेज के समार्तन में कड़ी हुई. दूए से बड़ी हुई रसोई से लेकर, रोश्णी से जगमगाती हुई स्टेडियम तक, भारत की स्ट्री का साफर बहुत लंबा है, लेकिन आखिर खार उसने मंजिल को चू लिया है. उसने जानूं दिया, उसने परिवार चलाया, उसने पुरुशों के बीच तेज दोर लगाई, और असीम धीरच हिसाथ अक्सर कुद को हारते हुए, लेकिन आकरी बाजी में जीतते हुए देखा. भारत की स्ट्री के हुरिडे में महसागर जैसा धीरच है, उसने कुद के साथ कुई इमानी की शिकायत नहीं की, और सिर्थ अपने फैदे के बारे में कभी नहीं सोचा. उसने नदियों की तरह सब की बहाय के लिए काम किया है और मुश्किल वक्त में हिमाले की तरह अदिद रही. स्ट्री के धैर्य का अंदाज लगाना नमुम्किन है, वा आराम को नहीं पैचानती और तक जाना भी नहीं जानती. हमारे महानदेश की माँ है स्ट्री, लेकिन स्ट्री ने हमें सिरफ जनम ही नहीं दिया है. अपने अपने आसों, खुनपसीने सीच कर हमें अपने बारे में सोचने लाइक, पुद्दिमान और शक्तिशाली भी बनाया है. अध्यक्ष महादे, स्ट्री का महेनद, स्ट्री का गरीमा और स्ट्री के ट्याग की पहचान करके ही हम लोग मनुष्यता की परिक्ष में पास ओ सकते हैं. अजादी के लराई और नए भारत के निर्मान के हर मोर्चे पर श्ट्री पुरुष के साथ कंदे से कंदा मिला कर लड़ी है. वह उम्मीदों, अकंचाव, तकलीफों और गार करहस्ती के बोज के नीचे नहीं दबी. सरोजनी नाइदू, सुचेता क्रिपलानी, अरुना असाफली, विजयलक्ष्मी पंडित, राजकुमार अमरिट कौर और उनके साथ तमाम लाको लाको महिलाई से लेकर आज की तारिक तक स्त्री ने कतिन समय में हर बार महात्मा गांडी, पंडित्वारला नेहू, सरदार पतेर, बाबा सहाब बनबेटकर और मुलाना आजाद के सपनों को जमीन पर उतार कर दिखाया है. इंदीरा गांडी जी का व्यक्तित्व इस सिलसिले में एक बहुती रोशन और जिन्दा मिसाल है. अध्याक्ष्मा होगे, खुद मेरी जिन्दगी का यह बहुत मार्मिक शान है. पहली दफा स्तान्य निकायों में स्त्री की भगिदारी तैक करनेख वाला संविधान संशोडन मेरे जीवन साथी राजीव गांडी जी ही लाये थे जो राज्य सबा में साथ वोतों से गिर गिया था. बाद में प्रदानमंत्री पीवी नरसी मराओ जी के नित्रित्व में कांग्रे सरकार ने ही उसे पारिट कराया. आज उसी का नतीज़ा है कि देशबार के स्तान्य निकायों के जरिये हमारे पास 15 लाग चुनी हुई महीला नेटा है. राजीव गांडी जी का सपना अभी तक आदा ही पूरा हुआ है. इस बिल के पारित होने के साथ ही वो पूरा होगा. कांग्रेस पार्टी इस बिल का समार्थन करती है. हमें इस बिल के पास होने से कुशी है, मागर इसके साथ साथ एक चिंता भी है. मैं एक सबाल पोचना चाहती हूँ. पीछले तेड़ा वर्षों से भर्तियस त्रियों अस्त्रियां अपनी रजनीटिक जिम्मेदारी का इंतजार कर रही हैं. और अब उन्हें कुछ वर्ष और इंतजार करने के लिए कहां जा रहा हैं. कितने वर्ष? दो वर्ष? चार वर्ष? छे वर्ष? आठ वर्ष? क्या भारत की स्त्रियों के साथ परताव उचीत हैं? बारतिया राश्टिया कांगरिस की मांग है कि यह बिल फोर्ह आमल में लाय जाएं, लेकें लेकें इसके साथ ही कास्ट सेंसस कराकत, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब, औरर बीसी की महिलाओ के अराक्षन की व्यावस्ता की विजा़ग. सरकार को इसे साकार करने के लिए भी जो कादम उठाने की जरूरत है वो उठाने ही चाहिए अध्याक्ष महोदे श्थ्रियों के योगदान की स्विकार करने और उसके प्रथी आभार व्यक्त करना का यह सबसे उचेट समय इस बिल को लागू करने में और देरी करना भारत की स्थ्रियों के साथ घोर नाइंसाफी है बर्थिया राश्टिया कांग्रिस की तराव से मैं आपके द्वारा सरकार से मांग करती हूँ कि नारिशक्ती बंदन अधिनियान 2023 को उसके रास्ते की सारी रुखावतों को दूर करते हुए जल्दी से जल्दी लागू किया जाए ऐसा ऐसा करना ऐसा करना ना सिर्फ जरूरी है बार की संबाद भी है हन्यवाद आरिवाद